Hello students, welcome back our YouTube channel. तो डियर स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपका असाइनमेंट नंबर थ्री, अक्टूबर महीने का असाइनमेंट, सब्जेक्ट है मैथ्स और क्लास टेंथ का। ठीक है, आज के वीडियो में हम आपको सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करके बताएंगे, समझा देंगे कि आपको किस प्रकार से करना है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको आपके असाइनमेंट से संबंधित सारी जानकारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे और आपके बोर्ड से संबंधित जितने भी परीक्षा से संबंधित जानकारी है वो आपको मिलती रहेगी। ओके, तो चलिए देखते हैं। प्रश्न है आपके पास, पहले नंबर का प्रश्न आप देख सकते हैं क्या दिया हुआ है कि मोहन ने बैंक में सौ रुपये प्रति माह की दर से पाँच वर्ष के लिए आवर्ती जमा खाता खोला। यदि ब्याज की दर छः प्रतिशत वार्षिक हो तो पाँच वर्ष पश्चात उसे कितनी धनराशि प्राप्त होगी। ठीक है, ये आपके पास प्रश्न है। तो सबसे पहले इसमें मूलधन कितना दिया है, पी है ना, प्रिंसिपल वैल्यू सौ रुपये दिया हुआ है। और अब एन समय दिया हुआ है, तो एन पाँच वर्ष दिया हुआ है। एक वर्ष में बारह माह होते हैं, यानी पाँच से हम गुणा करेंगे तो हमारे पास महीनों की संख्या कितनी हो जाएगी, साठ माह। ठीक है, और दर कितना दिया है, छः प्रतिशत दिया है। ठीक, अब हमको आवर्ती जमा खाते के लिए एक सूत्र होता है, उसे हमको इस्तेमाल करना है। सूत्र देख लीजिए आप, यहाँ पास सूत्र लिखा हुआ है, ब्याज बराबर पी गुणे आर बटे सौ गुणे एक बटे बारह और फिर गुणे ब्रैकेट का चिन्ह लेकर लेंगे और फिर इसके बाद n into n plus one by two. ठीक है, ये आपके पास हो गया फॉर्मूला। ठीक है, अब इसके बाद आप जो जो मान आपके पास प्रश्न में दिया गया है उसे आप लिख दीजिए आप यहाँ पास। तो देखिए P का मान कितना है सौ, फिर R का मान छः है और बटे सौ, तो ये सौ और ये सौ ये कैंसिल हो जाएगा। फिर अब आप देख लीजिए यहाँ पास कितना है, अब आपके पास एक बटे बारह, एक बटे बारह को आप यहाँ छः से कैंसिल कर सकते हैं, है ना, छः एकम छः और छः दूनी बारह, ये एक बटे दो आ जाएगा आपके पास। फिर एन साठ माह है और एन प्लस वन साठ प्लस एक, ठीक है, इकसठ हो जाएगा अब आपके पास। तो देखिए अब यहाँ पास कितना हो गया, यहाँ साठ गुणे इकसठ हो गया और दो से अगर आप कैंसिल कर दें तो तीस आ जाएगा यहाँ। ठीक है, तो अब तीस गुणे इकसठ और बटे दो, तो इन दोनों का आप गुणा करिए। अब आपके पास आ गया कितना, देख सकते हैं आप, इन दोनों का गुणा करने पे कितना आ रहा है इकसठ। और अब इसके बाद यहाँ से इसको पहले आप कैंसिल कर दीजिए। ठीक है, तो यहाँ आ जाएगा पंद्रह, ठीक, तो पंद्रह गुणे इकसठ, पंद्रह और इकसठ का गुणा करने पे नौ सौ पंद्रह रुपये आएगा ये ब्याज। ठीक है, अब इसके आगे आपको करना है कि मोहन को कुल प्राप्त राशि P गुणे N plus ब्याज। ठीक है, तो P principal value है सौ रुपये है, फिर उसके बाद N साठ माह प्लस नौ सौ पंद्रह रुपये, तो जब सौ का साठ से गुणा करेंगे तो छः हज़ार आएगा और नौ सौ पंद्रह को जोड़ देंगे तो छः हज़ार नौ सौ पंद्रह रुपये आ जाएगा। ये आ गया बेस्ट उत्तर। ठीक है, अब चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपके पास, श्री राम ने तीस हज़ार रुपये तीस वर्ष के लिए सावधि जमा खाते में जमा कराया। यदि ब्याज की दर छः प्रतिशत वार्षिक हो तो ब्याज छमाही संयो संयोजित होता है, तो नियत तिथि के पश्चात मिलने वाली धनराशि कितनी होगी। तो देखिए मूलधन कितना दिया हुआ तीस हज़ार रुपये, एन कितना दिया है तीन वर्ष, तो छमाही दिया हुआ है, यानी अब उसको क्या करेंगे, उसको दो से गुणा कर देंगे। तो अब आर देख लीजिए छः प्रतिशत दिया हुआ है, इसको दो से हम भाग कर देंगे। ठीक है, तो एन बराबर सबसे पहले आप देख लीजिए छमाही दिया हुआ है, इसलिए हम दो से इसको गुणा करेंगे तो तीन दूनी छः आ जाएगा। समय कितना आ गया छः समाही। ठीक, फिर उसके बाद नया दर जो छः प्रतिशत छः प्रतिशत है उसको हम दो से अगर भाग कर दें तो कितना आ रहा है आपके पास, दो तीन छः, तीन प्रतिशत आ रहा है, यानी आर का मान हमारे पास तीन हो गया। ठीक है, छमाही के लिए। अब सावधि जमा खाता में ब्याज के लिए हम सूत्र यूज़ करेंगे, मूल यहाँ मिश्र धन बराबर यानी ए बराबर मूलधन यानी P one plus R by hundred और इसका पावर एन। ठीक है, अब P का मान रखिए तीस हज़ार, फिर उसके बाद यहाँ आर का मान रखिए तीन बटे हंड्रेड और यहाँ पास आ गया इसकी घात एन, समय आपके पास जो दिया हुआ है वो छः है। ठीक है, अब इसके बाद इसका तीर गुणा करना है तो हंड्रेड आएगा, हंड्रेड में प्लस थ्री को प्लस कर दीजिए तो one hundred three by hundred की पावर सिक्स। अब इसको सिक्स टाइम आपको मल्टीप्लाई करना है। ठीक है, तो अब यहाँ से आप इसको तीस हज़ार एक सौ तीन बटे सौ को आप छः बार लिख दीजिए। ठीक है, अब इसके बाद यहाँ पास ये आप देख रहे हैं ये जीरो और ये जीरो, ये कैंसिल हो जाएगा इससे पूरा। ठीक है, यहाँ पास केवल थ्री बचेगा और बाकी के अंश में एक सौ तीन एक सौ तीन एक सौ तीन ये छः बार बचेंगे। ठीक है, और नीचे अब हर में क्या बचा, hundred into hundred into hundred और इंटू हंड्रेड। ठीक है, तो इन सब का आपको गुणा करना है। तो चलिए देख लीजिए, अब अगले स्टेप में देख लीजिए, कितना आया आपके पास, three into one zero nine two seven two seven one zero nine two seven two seven, ठीक है। फिर से इन दोनों का आपस में गुणा करने पे कितना आ रहा है, one one nine four zero five two two nine six five two nine, ठीक है। इसका तीन से गुणा कर दीजिए तो तीन से गुणा करने पे कितना आएगा आपके पास, बटे में सीधा सीधा आपको क्या लिखना है, one zero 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 और जीरो जीरो, ठीक है। फिर इसके बाद गुणा करने पे आ गया three five eight two one five six eight eight nine five eight seven, ठीक है, और अपॉन सेम जो इससे पहले का है। अब उसको डिवाइड करने पे देख लीजिए आपके पास जो आंसर आने वाला है क्या आएगा कि three five eight two one five six eight, तो एट इसमें सिक्स में आप प्लस कर दीजिए एक, तो कितना आ जाएगा सेवन, तो three five eight two one point eight seven, यानी दशमलव के दो स्थान तक आप लिखेंगे। अब आगे मिश्र धन बराबर मिलने वाली धनराशि कितना है, three five eight two one point five seven रुपये, यही आपके पास आंसर होगा, ठीक है। अब अगला प्रश्न देख लीजिए, समीकरण हल कीजिए। ट्रिग्नोमेट्रिक का ये प्रश्न है। प्रश्न है आपके पास cos theta upon one minus sine theta plus cos theta upon one plus sine theta is equal to four. तो अब हम इसको हल करेंगे। तो हल करने के लिए सबसे पहले आपको करना ये है कि सबसे पहले अंश से कॉस थीटा को हम कॉमन कर लेंगे, तो क्या बचेगा one mi one upon one minus sine theta plus one by one plus sine theta is equal to four. अब इसके बाद इसका तिर्यक गुणा कर देंगे हम आपस में, तो वन प्लस साइन थीटा यहाँ आ गया और यहाँ plus one minus sine theta, ठीक है, प्लस साइन थीटा और माइनस साइन थीटा को माइनस कर देंगे जीरो आएगा, और वन प्लस वन को हम प्लस कर देंगे तो टू आएगा। और इन दोनों का जो हर है वन माइनस साइन थीटा और वन प्लस साइन थीटा, इन दोनों का आपस में गुणा करने पर one minus sine square theta आएगा, ठीक है, और इक्वल में हम फोर करेंगे। अब इसके बाद हमें पता है कि one minus sine square theta का मान कितना होता है, कॉस स्क्वायर थीटा होता है, ठीक है। तो हम उसे लिखेंगे, one minus sine square theta की जगह पे कॉस स्क्वायर थीटा लिखेंगे, और कॉस थीटा और एक कॉस कैंसिल हो जाएगा तो बचेगा आपके पास टू बाई कॉस थीटा बचेगा और इक्वल फोर। नेक्स्ट अब अगले स्टेप में देखिए अब क्या करना है आपको, यहाँ से two by cos theta by equal to four बचा। अब यहाँ से आपको करना ये है कि कॉस थीटा की वैल्यू आपको निकालना है, ठीक है। तो कॉस थीटा यहाँ आ जाएगा और फोर इसके अपॉन में आ जाएगा, तो टू बाई फोर, टू से डिवाइड कर दीजिए, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, वन बाई टू आएगा। अब आपको ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल से पता करना है कि वन बाई टू किसकी वैल्यू है। तो कॉस सिक्सटी डिग्री की वैल्यू वन बाई टू होती है, तो थीटा बराबर कॉस थीटा बराबर सिक्सटी डिग्री इसका माना जाएगा। अब अगला प्रश्न देखिए। डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो को अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए और यदि वीडियो आपको अच्छी लगी हो, आपका है लिए हेल्पफुल हो, तो आप वीडियो को ज़रूर लाइक करें और वीडियो को ज़रूर शेयर करें। ठीक है, आपको सारे असाइनमेंट के आंसर आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिल जाएगा, तो आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। आप इसको अच्छे से देखकर समझकर आप सारे प्रश्नों के हल लिख सकते हैं। अब अगला प्रश्न देख लीजिए। सिद्ध कीजिए कि tan fifteen degree into tan thirty six degree into tan forty five degree tan forty fifty four degree into tan seventy five degree is equal to one, आपको प्रूव करना है। ठीक है, तो सबसे पहले आप लेफ्ट हैंड साइड को ले लीजिए। अब इसके बाद आपको क्या करना है उसे देखिए। ठीक है, तो सबसे पहले आप यहाँ से लिखेंगे, देख सकते हैं कि टेन फिफ्टीन और टेन सेवेंटी फाइव, फिफ्टीन और ये सेवेंटी फाइव को एक पेयर बनाइए, फिर थर्टी सिक्स और फोर्टी फाइव या फिफ्टी फोर को एक पेयर बनाइए, और टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू आपको पता पता है ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल से वन होती है ना, तो इसको आप इसको सेपरेट अलग लिखेंगे। ठीक है, इनटू में ही रहेगा लेकिन आपको उसकी वैल्यू पुट करनी है। अब यहाँ देखिए टेन फिफ्टीन डिग्री और हमको मालूम है टेन नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, कॉट थीटा होता है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, नाइन्टी में फिफ्टीन को माइनस करेंगे तो सेवेंटी फाइव अपने को मिल जाएगा, तो इसको हम यहाँ चेंज कर देंगे। फिर यहाँ पास भी हमको ऐसे ही करना है कि tan ninety minus thirty six करेंगे तो हमको फिफ्टी फोर मिलेगा। ठीक, अब यहाँ पास फार्मूला यूज़ करना है, तो फार्मूला यूज़ करेंगे तो हमारे पास मिलेगा tan fifteen into cot fifteen मिलेगा और tan thirty six into cot thirty six और टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू वन थी, वन से मल्टीप्लाई करने पे सेम आएगा। अब यहाँ पास कॉट थीटा की वैल्यू फॉर्मूला हम यूज़ करेंगे, cot theta is equal to one by tan theta होता है, तो कॉट फिफ्टीन डिग्री का value one by tan fifteen हो जाएगा। तो tan fifteen tan fifteen degree ये कैंसिल होगा, यहाँ पास भी ये दोनों कैंसिल होंगे तो वन इंटू वन आएगा, तो ये आ गया वन, ये प्रूफ हो गया। ठीक है, अब अगला प्रश्न देख लीजिए, मान ज्ञात करना है आपको। Tan square theta one plus cot square theta. ठीक है, तो इसका आप सबसे पहले क्या करें, मल्टीप्लाई कर दीजिए ब्रैकेट को ओपन करके, तो tan square theta tan square theta into cot square theta होगा। और हमको पता है फॉर्मूले से कि टेन थीटा की value one by cot theta होती है, वन बाई कॉट थीटा होता है। ठीक है, तो इसका मान रख देंगे हम। ठीक है, तो कितना आ गया one by cot square theta, तो cot square theta cot square theta ये कैंसिल हो गया, यहाँ बचा वन, तो tan square theta plus one. हमको मालूम है कि फॉर्मूला होता है one plus tan square theta is equal to sec square theta, ठीक है। तो इसके अनुसार हम इसे लिख देंगे, तो ये आपके पास इसका आंसर हो गया। अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न है मान ज्ञात कीजिए। प्रश्न है आपके पास cos square sixty five plus cos square twenty five, ठीक है। तो हम इसे लिखने के बाद फिर क्या करेंगे, यहाँ पास हम चेंज करेंगे, कॉस स्क्वायर सिक्सटी फाइव लिखेंगे plus cos square ninety minus sixty five, means ninety में सिक्सटी फाइव को माइनस करने पे ट्वेंटी फाइव मिल जाएगा अपने को, तो इस प्रकार लिखेंगे। फिर इसको चेंज करेंगे फॉर्मूले के अकॉर्डिंग, क्योंकि cos ninety minus theta sine theta होता है, तो cos square sixty five plus sine square sixty five हो जाएगा। और फॉर्मूले से हमें पता है कि sine square theta plus cos square theta की वैल्यू वन होती है, तो इसका भी मान आपके पास कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, ठीक है। तो इसकी ये वैल्यू वन मिलेगी आपको। तो डियर स्टूडेंट्स, इस प्रकार से आपका ये मैथ्स सब्जेक्ट का असाइनमेंट के सारे क्वेश्चंस हमने आपको बता दिए हैं, और बहुत ही जल्द हम आपको बाकी के जो सब्जेक्ट भी बचे हैं उसे भी हम आपको बता देंगे, ठीक है। तो आप हमारे चैनल के साथ बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए thank you and good luck.